हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. तो कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे। तो आपका छोटा सा प्यारा सा यूट्यूब चैनल Sharda Classes में आप सभी बच्चों का हार्दिक हार्दिक धन्यवाद और स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग अभी crase course 12 क्लास का crase course पढ़ रहे थे, उसी में आज का जो लेक्चर है crase course में ही आपको एक पार्टिकुलर चैप्टर उठाया गया है और पार्टिकुलर चैप्टर से संबंधित आपको लगभग फोर्टी, फोर्टी फाइव क्वेश्चंस जो है वो आपको लगभग थर्टी टू फोर्टी मिनट्स में करवाए जाएंगे। थर्टी टू फोर्टी मिनट्स में हम लोग टोटल चैप्टर को रिवाइज करते हुए लगभग आपको 40 से 45 क्वेश्चंस करेंगे। और आज जो चैप्टर हमारे सामने है, चैप्टर का नाम है Metallurgy. क्या नाम है? Metallurgy. आपको इनऑर्गेनिक का ये चैप्टर है और कार्बनिक कंपाउंड का ये चैप्टर है, नाम है Metallurgy. इसका दूसरा नाम है general principle and isolation of element. ठीक है, समान सिद्धांतों के द्वारा जो तत्वों को खोजा गया था, आइसोलेट किया गया था, वही इस चैप्टर में हमको पढ़ना है। तो थोड़ा सा चैप्टर का हम इंट्रोडक्शन दे दे तब आपको बेहतर तरीका से समझ में आएगा, फिर इसका क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो चलिए, इसमें हमको पढ़ना क्या है आप जानते होंगे। इस पूरे चैप्टर में जो हमको पढ़ना है वो आपको माइंस था। माइंस मतलब क्या होता है बेटा? खान होता है। ठीक है, खान से जो बाहर निकालते हैं हम लोग उसको क्या बोलते हैं? माइंस से जो प्राप्त किया जाता है उसको मिनरल बोलते हैं। वो क्या होता है आपका? खनिज होता है। खान से जो प्राप्त किया जाता है उसी को क्या कहा जाता है? तो खनिज कहा जाता है। तो खान से जो प्राप्त किए वो खनिज हो गया। खनिज से जिसको प्राप्त किया जाता है उसी को ओर कहा जाता है। ओर यानी अयस्क कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अयस्क कहा जाता है। खान से क्या प्राप्त किए? जो प्राप्त किए उसी को हम लोग क्या बोले? खन, मतलब खान से जो प्राप्त किए उसको खनिज बोले, खनिज से जो प्राप्त किए उसको हम लोग ओर बोलते हैं। और ओर से दो प्रोसेस गुजारते हैं, एक आपका रोस्टिंग यानी जारन प्रोसेस से गुजारा जाता है, एक आपका कैल्सिनेशन जिसको निस्तापन विधि कहा जाता है। यहाँ से दो प्रकार के ओर आते हैं हमारे पास, एक आपको जारित ओर आता है जिसको रोस्टेड ओर कहा जाता है, या आपको कैल्सिनेशन से गुजारिएगा तो कैल्साइंड ओर आएगा। कौन सा ओर आएगा? कैल्साइंड ओर आएगा। ठीक है, ये दो आपको किससे, तो ओर को दो प्रोसेस से गुजारते हैं, एक रोस्टिंग से यानी जारन विधि से गुजारते हैं, दूसरा कैल्सिनेशन यानी निस्तापन विधि से गुजारा जाता है। ठीक है, तो रोस्टेड ओर और कैल्साइंड ओर मिल जाता है। जब ये रोस्टेड और कैल्साइंड ओर आपको मिल जाएगा, देन आफ्टर हम लोग क्या करेंगे, रोस्टेड और कैल्साइंड ओर का क्या करवाते हैं तो रिडक्शन करवाते हैं। रोस्टेड और कैल्साइंड ओर का क्या करवा देंगे तो रिडक्शन करवाएंगे। जैसे ही आप रिडक्शन करवाइएगा तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, तो इम्प्योर मेटल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? इम्प्योर मेटल मिल जाएगा। ठीक है, इम्प्योर मेटल यानी अशुद्ध धातु मिल जाएगा। और इसी अशुद्ध धातु को प्यूरिफिकेशन करवा देंगे। क्या करवा देंगे? प्यूरिफिकेशन करवा देंगे। तो जैसे ही प्यूरिफिकेशन करवाइएगा तो आपको क्या मिल जाएगा? तो प्योर मेटल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? प्योर मेटल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? प्योर मेटल मिल जाएगा। तो ये ओवरऑल प्रोसेस जो होता है यही आपको पूरे चैप्टर में पढ़ना था, इसी पूरे चैप्टर में पढ़ना था। तो माइन क्या होता है? तो किसी का स्टॉक हाउस, जैसे सोना का खान है, कोयला का खान है, नहीं तो वैसे ही आपको मेटल्स जो होते हैं वो भी आपको जनरली बहुत कम, यानी जैसे सोना, चांदी, प्लेटिनम, ये सब जो होता है वो आपको फ्री स्टेट में पाया जाता है, मुक्त अवस्था में। अदरवाइज सारे के सारे जो होते हैं वो आपको मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है। तो मुख्य रूप से आपको पूरे चैप्टर में यही पढ़ना था, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यही चैप्टर में हमको पढ़ना था, उससे ज़्यादा हमको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं थी। तो चलिए यहाँ तक हम लोगों ने देखा। अब इस चैप्टर का क्वेश्चन देखते हैं, हमको उतना डिटेल नहीं जाना है, लेकिन क्वेश्चन में जितने भी कॉन्सेप्ट आएंगे वो एक एक करके उसको डीपली पढ़ेंगे हम लोग, और लगभग 35 से 40 मिनट में अप्रोक्सीमेटली पर मिनट एक क्वेश्चन आपको बताया जाएगा, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। बेटा मैं एक बार और आप लोग को रिपीट करता हूँ, ये ध्यान से सुनिएगा कि जो मैं आपको देने जा रहा हूँ हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड में, स्टेट बोर्ड में, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, ठीक है, या फिर आपका बिहार बोर्ड हो, ठीक है, या आपका झारखंड बोर्ड हो, जो भी बोर्ड हो, तो स्टेट लेवल के जो बोर्ड आपको जितने भी है वो सारे स्टेट लेवल के बोर्ड में, या बच्चे CBSE Board के जो भी हो, तो CBSE Board का थोड़ा पैटर्न अलग होता है। अदरवाइज जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ इसमें आपको स्टेट बोर्ड में लगभग आपके सारे के सारे क्वेश्चन जो होंगे वो आपको इसी से आएंगे, एक भी क्वेश्चन अल्टर नहीं जाएगा। तो शुरू से लास्ट तक आप लोग हमारे साथ बने रहिए, आप देखिएगा। ऑब्वियसली मैं कहता हूं कि एग्जामिनेशन होगा और ये सारे कंटेंट आपके पास होंगे तो आप विजुलाइज करके देख सकते हैं, आप ऑलरेडी ये डिसाइड कर सकते हैं, आपको ये पता चल जाएगा कि टोटल का टोटल क्वेश्चन सर जैसा बोले थे वैसा ही आया, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। शुरू से लास्ट तक अगर इस पूरे लेक्चर को आप देखते हैं तो इस चैप्टर का एक एक टॉपिक, एक एक कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में हम डाल देंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, सदैव मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातु, यानी ऑलवेज फ्री स्टेट पे, यानी the metals always found in free state is, हमेशा मुक्त अवस्था में जो पाया जाता है। तो हमेशा मुक्त अवस्था में आप जानते होंगे कि सोना कॉस्टली है, है तो मेटल ही, लेकिन उसका कलर जो है वो डिसकलर नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि सोना आपको फ्री स्टेट में पाए जाने वाले मेटल्स हैं, ठीक है। ये किसी दूसरे के साथ या मॉइस्चर या एयर के कांटेक्ट में आने के बाद तेजी से रिएक्शन नहीं करता है, ठीक है। वैसे सोना, चांदी, प्लेटिनम ये तीन मेटल इसमें आते हैं, लेकिन सबसे परफेक्ट आपका सोना होता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखिएगा। फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में एक आवश्यक घटक होता है। आपको मैं बताता हूं कि फोटोग्राफिक पहले जो कैमरा से फोटो खींचा जाता था तो उसमें निगेटिव आता था, निगेटिव आता था एक रील की तरह। जैसे मैं आपको बता दूं, मैं आपको बताता हूं, आपका देखता होगा बच्चा उच्चा या कोई अगर हड्डी तोड़ लेता है तो आप जो जाते हैं वहाँ एक्सरे करवाने के लिए, तो एक्सरे लाइट जो गुजारता है, एक्सरे लाइट आपका जो होता है वो उसका एनर्जी बहुत ज़्यादा होता है, ऊर्जा ज़्यादा होता है, वो हमारे मसल्स को आसानी से छेदते हुए बाहर निकल जाता है, हमारे मसल से पार कर जाता है, हड्डी से पार नहीं कर पाता। तो आप अगर चलते हैं तो सूरज का प्रकाश आपको नहीं छेदता है तो आपका परछाई बनता है, इमेज बनता है। वैसे ही जब एक्सरे ले को पास करवाया जाता है तो जब आप एक्सरे करवाने जाइएगा तो नीचे में एक स्लेट टाइप का प्लेट लगा देगा, उसी प्लेट को हम लोग फोटोग्राफिक प्लेट बोलते हैं, ठीक है। वो प्लेट आपका फोटोग्राफिक प्लेट होता है। जैसे ही ऊपर से डाला जाता है तो डालने के बाद जो आपका जहां से लाइट पास कर जाएगा पास कर जाएगा, जो नहीं पास करेगा उसका वो इमेज उस पर बन जाएगा। तो ये फोटोग्राफिक प्लेट फिल्म प्लेट जो होता है उसमें एक एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स मिला हुआ रहता है। वो एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स क्या होता है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ये फोटोग्राफिक प्लेट में जो एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स होता है वो आपको जिलेटिन इमल्सन्स उसमें डाला हुआ रहता है। क्या रहता है, ध्यान से देखिएगा, जिलेटिन यानी गोंद टाइप का आपका इमल्सन डाला हुआ रहता है, जैसे दूध दूध हो गया ये सब, उस प्रकार का इमल्सन डाला हुआ रहता है, ठीक है। वो जिलेटिन इमल्सन का क्या रहता है, एक लेप चढ़ाया हुआ रहता है। और ये जिलेटिन इमल्सन में क्या पाए जाते हैं, तो जिलेटिन इमल्सन में आपको सिल्वर हैलाइड पाया जाता है, सिल्वर हैलाइड पाया जाता है, ठीक है। सिल्वर हैलाइड आपका क्रिस्टल होता है। ये सिल्वर हैलाइड में तो हैलोजन में आपका क्या हो जाएगा, ब्रोमीन हो जाएगा, क्लोरीन हो जाएगा, ये सब हो जाएगा, या फ्लोरीन भी हम ले सकते हैं, ठीक है, आयोडीन ले सकते हैं। तो इसमें आपको सिल्वर ब्रोमाइड, आपका जो ऑप्शन दिया होता है इसमें सिल्वर ब्रोमाइड का क्या रहता है, एक सिल्वर ब्रोमाइड का जिलेटिंग वाले जो है सिल्वर ब्रोमाइड का, यानी सिल्वर ब्रोमाइड का ये इसका काम क्या होता है, तो ये जिलेटिंग इमल्सन जो है, ये जिलेटिंग इमल्सन जो आपका गोंद टाइप का स्टिकी लाई जिसे तेल लगा लेते हैं हम लोग, बिल्कुल वैसे ही आपका एक परत चढ़ा होता है फोटोग्राफिक प्लेट पर, जो किससे बना होता है, तो सिल्वर हैलाइड से बना होता है। और ये फोटो सेंसिटिव होता है। फोटो सेंसिटिव यानी प्रकाश जब इस पर पड़ेगा ना तो अपने आप को सेंसलाइज कर लेगा। तो ये क्या करता है कि जो प्रकाश आपका पड़ेगा, चाहे वो विजिबल लाइट हो, अल्ट्रावायलेट हो, इंफ्रारेड हो, गामा रे हो, एक्सरे रे हो, वो सारे चीज को ये क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब करने का काम करता है। और उसी की मदद से ये क्या कर लेता है कि जो तस्वीर होता है उसको फॉर्म कर देता है, ठीक है। तो आपको फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में एक एसेंशियल इंग्रेडिएंट पाया जाता है, कौन, तो सिल्वर ब्रोमाइड, जिसकी मदद से आप फोटो को आसानी से रिकवर कर पाते हैं, ठीक है। आ गया होगा समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्या कहता है कि उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाने वाले प्रथम संक्रमण तत्व, यानी आपका दिया हुआ है the essential the element showing highest first transition series is oxidation state among, is, is oxidation state among. आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, कहता है कि इसमें सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट, तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा प्लस सेवन होता है मैक्सिमम। चार एलिमेंट दिया हुआ है और ट्रांजिशन सीरीज दिया हुआ है, तो transition element D block element को कहा जाता है। पीरियडिक टेबल में चार ब्लॉक होते हैं, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक, ठीक है। इसमें डी ब्लॉक एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, तो ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। डी ब्लॉक एलिमेंट का फर्स्ट सीरीज जो हो गया वो आपको थ्री डी होता है। क्या होता है? थ्री डी होता है, जो चौथा नंबर, चौथा नंबर पीरियड से स्टार्ट होता है ये, ठीक है, थ्री डी, क्योंकि N minus one D electronic configuration हम लोग लिखते हैं, तो इसका electronic configuration four S two three D one से स्टार्ट होता है। ऐसे कहानी अगर देखते हैं तो पूछ रहा है कि मैक्सिमम, तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन को जब उससे निकाला जाता है तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन नंबर कौन शो करता है, तो इसमें सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन नंबर शो करने का काम कौन करता है, प्लस टू से लेके प्लस सेवन तक ऑक्सीडेशन नंबर कौन शो करता है, तो एम एन शो करता है। और पहला ट्रांजिशन एलिमेंट में मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर शो करने का काम कौन करता है, तो ये बेटा एम एन करता है, इसको मैनगीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैनगीज बोलते हैं। और ये सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन नंबर शो करने का काम करता है। तो कौन सा ऑप्शन होगा? D is the correct option, D is the correct option. आ गया समझ में? आगे बढ़ा जाए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि गलेना आपका ओर है। गलेना किसका ओर है? तो आपको एक चीज पता होना चाहिए कि इस पार्टिकुलर चैप्टर में आपको इससे हमेशा प्रत्येक साल क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर भी ये क्या 2021 में पूछा है, लगभग बहुत सारे क्वेश्चन इसे पूछा जाता है। तो गलेना का सूत्र क्या होता है, तो पीबीएस होता है। ऑप्शन कौन सा होगा ये। तो आप इस क्वेश्चन को तब बना पाएंगे जब गले, गलेना का केमिकल फार्मूला आपको याद रहेगा। गलेना का क्या याद रहेगा? केमिकल फार्मूला याद रहेगा, तब आसानी से बना सकते हैं। यहाँ तो कोई दिक्कत है? मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है गलाने की प्रक्रिया में धातु का ह्रास शामिल होता है ऑक्साइड के साथ। The process of smelting, smelting process कौन सा प्रोसेस है? Smelting process involve reduction of metal oxide with. देखिए स्मेल्टिंग प्रोसेस क्या होता है, स्मेल्टिंग प्रोसेस में हम मेटल के साथ क्या करते हैं कि मेटल को कार्बन के साथ या कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ मेटल को क्या करवाया जाता है, हीट करते हैं, उसके मेल्टिंग पॉइंट के ऊपर हीट करते हैं। तो कार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड रिडक्शन का काम करता है। कार्बन क्या करता है कि जो मेटल ऑक्साइड होता है उससे ऑक्सीजन को खींचकर कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन अगर लेंगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड बना लेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड लेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड बना के बाहर निकल जाएगा और आपको इम्प्योर मेटल प्राप्त हो जाएगा। क्या प्राप्त हो जाएगा? इम्प्योर मेटल प्राप्त हो जाएगा। तो इसमें उसके मेल्टिंग पॉइंट के ऊपर हम लोग हिट करते हैं। जैसे हम एक एग्जांपल आपको देते हैं फिर समझ में आएगा। जैसे मान लो कि जिंक ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड को क्या करना है, स्मेल्टिंग प्रोसेस से गुजारना है। तो स्मेल्टिंग प्रोसेस में दो प्रोसेस होता है, एक कार्बन या कार्बन मोनोऑक्साइड रिडक्शन प्रोसेस होता है, एक एल्यूमिनोथर्मिक रिडक्शन प्रोसेस होता है, जहां एल्यूमिनियम की मदद से रिड्यूस करवाया जाता है और एक कार्बन या कार्बन मोनोऑक्साइड की मदद से रिड्यूस करवाया जाता है। तो यहाँ पर इसको कार्बन के साथ क्या कीजिएगा, रिएक्शन करवाइएगा, हीट कीजिएगा एबव देयर मेल्टिंग पॉइंट, यानी जिंक ऑक्साइड का जो मेल्टिंग पॉइंट होगा उससे ऊपर, यानी जो गलनांक बिंदु होगा उससे ऊपर एबव देयर मेल्टिंग पॉइंट अगर हम हीट करेंगे इसको, तो यहाँ से हमको जिंक मिलेगा और कार्बन मोनोऑक्साइड क्या हो जाएगा, गैस यहाँ से बाहर निकल जाएगा। वैसे ही अगर जिंक ऑक्साइड दिया हुआ है, कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ हीट करवाइएगा और मेल्टिंग पॉइंट, तो यहाँ से अभी आपका क्या प्राप्त हो जाएगा, तो जिंक प्राप्त होगा और यहाँ से क्या बाहर निकलेगा, तो सी ओ टू यहाँ से बाहर निकलेगा। तो ये आपका प्रोसेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि the process of smelting involves reduction of metal oxide. तो मेटल ऑक्साइड को रिडक्शन एल्युमिनियम से भी करवाया जा सकता है, कार्बन मोनोऑक्साइड से भी करवाया जा सकता है और कार्बन से भी करवाया जा सकता है। ठीक है, कोई दिक्कत? तो सबसे बेस्ट आपका कार्बन होता है, लेकिन तीनों का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, और तीनों में आपको मेटल ऑक्साइड को हीट किया जाता है, गर्म करते हैं, उसके मेल्टिंग पॉइंट को ऊपर गर्म करते हैं, एक बार कार्बन के उपस्थिति में या कार्बन मोनोऑक्साइड की उपस्थिति में या एल्युमिनियम की उपस्थिति में। ठीक है, और अगर कार्बन के उपस्थिति में करवाइएगा तो कार्बन आपका रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड के उपस्थिति में करवाइएगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो आपका अवकरणीय तत्व के रूप में काम करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में। एल्युमिनियम के साथ करवाइएगा तो एल्युमिनियम आपका रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड विस्फोटक में कम हो जाता है? ठीक है, which of the following oxide is reduced in blast furnace. Blast furnace में किसको क्या कर, ब्लास्ट फर्नेस, ब्लास्ट फर्नेस आपका भट्टी होता है, जैसे ईटा उटा चिमनी का भट्टी होता है ना, तो उसमें आपके किसके ऑक्साइड्स को क्या करवाया जाता है, रिड्यूस करवाया जाता है। तो लोहा के ऑक्साइड्स को उसमें क्या करवाते हैं हम लोग, रिड्यूस करवाते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। कहता है वह खनिज जिससे धातु निकाली जाती है कहलाता है। ठीक है, वैसा खनिज जिससे धातु निकालेंगे, तो माइन से मिनरल, मिनरल से जो खनिज होता है, तो बेटा हमने अभी आपको बताया है कि मिनरल से हम लोग प्राप्त करते हैं ओर, और ओर आपका एक्चुअल में है क्या, तो खनिज से ही ओर को प्राप्त किया गया है। ओर से प्रॉफिटली, प्रॉफिटली यानी क्या, प्रॉफिटली कहने का मतलब क्या, आसानी से कम खर्च में हम लोग यहाँ से क्या प्राप्त कर लेते हैं, तो मेटल प्राप्त कर लेते हैं। तो वैसे मिनरल जिससे मेटल को प्राप्त किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, तो ओर बोलते हैं। इसमें ऑप्शन है ओर, अयस्क इज द करेक्ट ऑप्शन. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है सो देखिएगा। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो आप देखिए एक स्टेटमेंट हम पढ़ाते हैं तो हमेशा लिखवाते हैं एक statement, all ores are minerals, all ores are minerals, यानी सारे के सारे अयस्क जो होते हैं वो खनिज होते हैं, और ऑल मिनरल्स आर ओर्स, और मिनरल्स आर ओर्स, ठीक है, और मिनरल्स आर ओर्स, यानी सारे के सारे ओर आपके मिनरल जो होते हैं वो खनिज होते हैं, अयस्क होते हैं, और सारे के सारे अयस्क जो होते हैं वो मिनरल होते हैं। तो ये आपका गलत ऑप्शन है, ये आपका जा, ये गलत ऑप्शन है। ऊपर वाला क्या होगा, तो ऊपर वाला आपका सही ऑप्शन होगा। ऊपर वाला क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। नीचे वाला आपका क्या हो जाएगा, गलत ऑप्शन हो जाएगा। सारे के सारे ओर, क्योंकि मिनरल से ही ओर को प्राप्त किया गया है, तो सारा का सारा ओर आ कहाँ से रहा है, तो मिनरल से, तो सारे के सारे ओर मिनरल होंगे, ठीक है। लेकिन मिनरल्स का वह भाग जिससे धातु को आसानी से कम खर्च पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है वो ओर नहीं कहलाएगा, मिनरल कहलाएगा लेकिन ओर नहीं कहलाएगा। तो सारे ओर मिनरल होंगे नहीं, सारे के सारे ओर आपके मिनरल्स होंगे, बिल्कुल सही चीज़ है, सारे मिनरल ओर होंगे नहीं है, तो ऑल ओर्स आर मिनरल्स, यानी this is the correct option. ये आपका क्या है, बिल्कुल सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, which one of the following is not an ore of zinc. Zinc का ओर नहीं है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सारे के सारे जो एलिमेंट लिखा गया है इसका केमिकल फार्मूला आपको पता होना चाहिए। जब तक केमिकल फार्मूला पता नहीं होगा तब तक आप नहीं बता सकते। तो जिंक ब्लेंड है तो जिंक ब्लेंड का सूत्र लिखिए, क्या होगा, तो जेड एन एस होगा। कैलामाइन है तो क्या होगा, Z N C O three होगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या है, बॉक्साइट का क्या होगा, तो बॉक्साइट एल्युमिनियम का बहुत अच्छा और होता है नहीं, तो A L two O three two H two O, ठीक है, ये आपका बॉक्साइड और हो गया। आप बचा क्या, तो जिंक ऑक्साइड, बचा क्या, तो जिंक ऑक्साइड, तो जिंक साइड का क्या होगा, तो जेड एन ओ। अब आप जरा गौर से देखिए इसमें, तो इसमें कौन है, तो ये सब में आपको दिखाई दे रहा हो, ये जिंक का ओर है, ये जिंक का ओर है, ये जिंक का ओर है और ये एल्युमिनियम का ओर है। पूछ रहा है कि which one of the following is not an ore of zinc, तो तीनों जिंक का ओर है, ये एल्युमिनियम का ओर है, तो कौन एल्युम जिंक का ओर नहीं है, तो आपका D is the correct option. ये आपके दिमाग में होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्या कहता है, तांबा धातु को निम्नलिखित में से किस विधि से शुद्ध किया जाता है। कॉपर मेटल को प्यूरिफाइड किसके द्वारा किया जाएगा, वही आपसे पूछा जा रहा है। कॉपर, तो इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग प्रोसेस से हम लोग कॉपर को क्या करते हैं, आसानी से प्यूरिफाई कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है किसी धातु के अयस्क को उसके गलनांक के नीचे हवा, गलनांक के नीचे हवा की उपस्थिति में गर्म करने की प्रक्रिया क्या कहलाता है, तो रोस्टिंग कहलाता है, ठीक है। यानी किसी भी मेटल को क्या करेंगे, कोई भी मेटल आपको दिया जाए और उस मेटल को क्या कीजिएगा, उसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे आपको गर्म करना है। हवा के उपस्थिति में उसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे आप गर्म कीजिएगा, तो गर्म करने के बाद जो प्रोसेस होगा उसको रोस्टिंग बोलेंगे। और एक और प्रोसेस इसके साथ होता है, या आपका जारन विधि होता है, ठीक है, और एक आपका कैल्सिनेशन होता है, इसको निस्तापन बोलते हैं। बिल्कुल दोनों सेम प्रोसेस है और सेम काम के लिए भी इस्तेमाल में आता है, ठीक है। ये आपका निस्तापन प्रोसेस है, लेकिन दोनों में अंतर होता है। एक हवा के उपस्थिति में किसी भी में, किसी भी मेटल ऑक्साइड को हवा के उपस्थिति में उसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे गर्म करेंगे। आ, इसमें क्या करेंगे, मेल्टिंग पॉइंट के नीचे गर्म तो करेंगे लेकिन हवा के अनुपस्थिति में करेंगे। तो यहाँ पर पूछ रहा था, तो जारन या भूनना भी कहा जाता है, स्मेल्टिंग नहीं होगा, इसका होता है निस्तापन। क्या होगा, निस्तापन प्रोसेस, ये भी नहीं होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, लोहा का प्रमुख अयस्क कौन है। तो बेटा ये आपको इसमें क्या करना होगा कि सारे के सारे जो आपके ओर लिखे गए हैं इसका केमिकल फार्मूला आपको आना चाहिए। जब तक केमिकल फार्मूला नहीं आएगा तब तक आप नहीं बता सकते हैं कि सारा का सारा ओर आपको आयरन का ओर है, किसका ओर है, ये आपको जानना जरूरी है। तो चार ऑप्शन दिया हुआ है, फटाफट चारों ऑप्शन को देखिए, फिर आपको समझ में आएगा कि कौन सा ओर है। तो मैग्नेटाइट का क्या होगा, तो मैग्नेटाइट का लिखिएगा तो इसका केमिकल फार्मूला होगा F E two O three हो जाएगा। साइडेराइट का क्या हो जाएगा, तो एफ ई टू, इसका एफ ई साइडेराइट है ना, तो एफ ई टू, एक मिनट गलती है, गलती लिख दिए। अब देखिए ये साइड हेमेटाइट का क्या हो जाएगा, तो हेमेटाइट का आपका आ जाएगा F E two O three आपका हेमेटाइट का हो जाएगा। <coughs> मैग्नेटाइट का क्या होगा, तो F E C O three हो जाएगा। और साइडेराइट का क्या हो जाएगा, तो F E two O, F E two O, यानी आपका ये तीन का तीन दिया हुआ है केमिकल फार्मूला आपका। तो मैग्नेटाइट का F E three O four, siderite का एफ ई सी ओ थ्री और F E two O, F E C O three, siderite का एफ ई सी ओ थ्री। अच्छा ऊपर वाला गलती लिखा गया, एफ ई थ्री ओ फोर, एक सेकेंड उल्टा सीधा लिखा गया है, F E, F E C O three इसका हो जाएगा और F E three O four आपका इसका हो जाएगा, ओ फोर आपका इसका हो जाएगा। तो ये तीनों का तीनों आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये तीनों का तीनों ओर जो है वो किसका है, तो सब में आयरन है, सब में आपको आयरन है। लेकिन आपसे पूछ रहा है कि चीफ ओर, इन तीनों में सबसे अच्छा आयरन का ओर कौन है, सबसे अच्छा आयरन का ओर कौन है, तो सबसे अच्छा आयरन का ओर हेमेटाइट होता है, सबसे अच्छा आयरन का ओर हेमेटाइट हुआ। तो मैग्नेटाइट का क्या हो गया, F E three O four, F E three O four magnetite, siderite F E C O three, haematite आपका F E two O three, haematite F E two O three, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि सिनेबार ओर है, तो सिनेबार का केमिकल फार्मूला आपको जानना चाहिए, एच जी एस होता है, है ऑप्शन? बिल्कुल है, A is the correct option, A is the correct option. आ गया समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हमारा अगला क्वेश्चन आज का क्या है, पृथ्वी की पपड़ी में सबसे अधिक यानी मोस्ट, क्या कहता है कि अर्थ के क्रस्ट पर, पृथ्वी के सतह पर सबसे ज्यादा मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो सबसे ज्यादा मात्रा में एल्युमिनियम पाया जाता है, एल्युमिनियम कहते हैं, सिलिकॉन पाया जाता है। सिलिकॉन यानी क्या? सिलिका, बालू जो होता है बालू, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जो पाया जाएगा most available element in earth crust, यानी पृथ्वी के सतह पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व कौन है? तो वो आपको सिलिका है, ठीक है, सिलिकॉन। कहता है मैलाकाइट एक अयस्क है, लोहा, तांबा, चांदी और जिंक का। तो मैलाकाइट किसका अयस्क है? तो आपको मैलाकाइट का क्या करना होगा, सूत्र जानना होगा। तो मैलाकाइट का केमिकल फार्मूला जब तक नहीं जानिएगा तब तक आप नहीं बता सकते। तो मैलाकाइट का केमिकल फार्मूला क्या होता है, तो मैं लिख देता हूँ C U C O three dot C U O H whole two. तो किसका ओर है भाई? तो कॉपर का ओर है। इस पर क्या पाया गया? कॉपर, यानी copper is the correct option, copper is the correct option. तो ऐसे क्वेश्चंस आपको बहुत क्वेश्चंस आते हैं। कहता है कॉपर पाइराइट का सूत्र है, तो कॉपर पाइराइट का सूत्र क्या होता है वो आपको जानना होगा। तो कॉपर पाइराइट का सूत्र क्या होगा? कॉपर पाइराइट का हमको, कॉपर पाइराइट को हम लोग चाल्को पाइराइट भी बोलते हैं, चाल्को पाइराइट्स भी बोलते हैं, और इसका सूत्र होता है C U F E S two. है ऑप्शन? बिल्कुल है, C is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारा अगला क्वेश्चन कहता है एल्युमिनियम का अयस्क है, तो एल्युमिनियम का अयस्क है, देखिए एल्युमिनियम का अयस्क तो है, कौन है? तो बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क होता है। लेकिन बॉक्साइट तो मान लो कि तुमको आता है, ऑप्शन है, हो सकता है। अभी अभी मैंने एक क्वेश्चन दिया था जिसमें चीफ ओर ऑफ आयरन पूछे थे, तीन का तीन ऑप्शन जो था वो सारे के सारे आयरन के ही ओर थे, लेकिन उसमें सबसे अच्छा आयरन का ओर कौन था? जैसे साइडेराइट था, डोलो साइडेराइट था आपका। उसके बाद अभी जस्ट दिखाए हैं आपको, देखिए मैं एक दो क्वेश्चन पीछे ले चलता हूँ फिर आपको समझ में आएगा, इससे जस्ट पीछे होगा। देखिए यहाँ पर आयरन था, लोहा, देखिए बॉक्साइट, तो बॉक्साइट का इसमें लिखना होगा आपको, इसका क्या होगा तो A L two O three हो जाएगा, टू एच टू हो जाएगा। ये किसका हो जाएगा तो इसका। और हेमेटाइट, डोलोमाइट और दोनों का, तो दोनों का केमिकल फार्मूला आप पढ़े होंगे, जरा सा फटाफट हमको केमिकल फार्मूला बताइए, हेमेटाइट और इसका क्या होगा। हेमेटाइट का क्या होगा, एफ ई टू ओ थ्री, और डोलामाइट का C A C O three, M G C O three, F E two O three hematite का अभी जस्ट बताए थे, F E two O three iron का बहुत अच्छा और है, और इसका डोलोमाइट का क्या होगा, सी ए सी ओ थ्री और M G C O three, C A C O three M G C O three, ठीक है। तो ये कार्बोनेट ओर है, ये दोनों ऑक्साइड ओर है, ठीक है। तो कार्बोनेट ओर, तो ऐसे भी क्वेश्चन हो सकता था, इसमें ऐसा क्वेश्चन पूछता कि एक ऐसा ओर का नाम बताइए जिसमें दो मेटल पाया जाता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों पाया जाता है, तो कौन सा ऑप्शन होता? Dolomite is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब K Y F E C N whole six दिया हुआ है, तो बेटा ये जब आएगा ना, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहीं भी आता है तो आप समझ जाइएगा कि ये आ गया यानी कॉम्प्लेक्स है, और इसके साथ अगर कोई मेटल लगा हुआ रहेगा तो वो बेसिक नेचर का होगा, तो ये कॉम्प्लेक्स बेस हो जाएगा, क्योंकि ये आपका पोटेशियम पहला पहला ग्रुप का यानी फर्स्ट नंबर ग्रुप का जितना भी मेटल है वो सबको अल्कली मेटल बोलते हैं, दूसरा नंबर ग्रुप को एल्केलाइन अर्थ मेटल कहा जाता है। अल्कली और एल्केलाइन जो होता है वो बेसिक नेचर का होता है। ये आ गया तो कॉम्प्लेक्स है, और इसके पहले अगर पोटेशियम दिया हुआ मेटल है तो कॉम्प्लेक्स बेस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है वो देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, आधुनिक आवर्त सारणी किसने बनाई? तो सब जानता है, बताने की आवश्यकता नहीं है। कौन बनाया था आधुनिक आवर्त सारणी? नील बोर। इसमें नहीं है, डोबिनियर दिया हुआ है, मेंडलीफ दिया हुआ है, मेंडल दिया हुआ है, तो none of this, none of this is the correct option. अगला क्वेश्चन जो है क्षारीय तत्व, क्षारीय तत्व कौन होगा? पहला ग्रुप का एलिमेंट कौन होता है? हाइड्रोजन हो गया, लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, रूबिडियम हो गया, सीजियम हो गया, फ्रांसीसियम हो गया। तो पहला ग्रुप में कौन आ गया? तो ये आ गया। क्षारीय धातु पूछ रहा था, या दूसरा ग्रुप का भी होता तो वो भी लिख देते, beryllium, magnesium, calcium, barium, radium, ये सारे। तो इस सब में तो ये अल्कली मेटल है, ये अल्कलाइन अर्थ मेटल, दोनों का दोनों अल्कली एल्कलाइन एलिमेंट इस सब में कौन है? तो सोडियम है, तो मार दिए सोडियम को टिक कर दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है sulphide ore is concentrated by, sulphide ore को किससे कंसंट्रेट किया जाता है? सल्फाइड अयस्क को किस विधि से सांद्रित किया जाएगा? तो फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस से किया जाता है। किससे? फ्रॉथ फ्लोटेशन, फेन उत्प्लावन विधि से किया जाता है, क्योंकि सल्फाइड अयस्क हल्का होता है, उसके इंप्योरिटीज क्या होते हैं? भारी होते हैं। इसमें क्या किया जाता है कि पहले सल्फाइड अयस्क को पाउडर के फॉर्म में चेंज कर दिया जाता है, उसमें पानी मिला दिया जाता है, पानी मिलाकर उसको घोल दिया जाता है, उसमें कुछ पाइन ऑयल डाल दिया जाता है, जैसे नारियल का तेल हो गया, सरसों का तेल हो गया, वैसे ही पाइन पौधा होता है उसका तेल मिला देते हैं, और मिलाने के बाद उसको गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद झाग के रूप में सारे के सारे सल्फाइड अयस्क वहाँ से बाहर निकल जाएगा और उसका अशुद्ध तत्व भारी होता है वो आपको नीचे बैठ जाएगा। तो इस विधि से इसको हम क्या कर सकते हैं, सांद्रित कर सकते हैं। Which one of the following element is found not in free state in nature? कहता है इसमें से कौन फ्री स्टेट में, तो आपको पता होना चाहिए। ये भी, ये तो फ्री स्टेट में पाया ही जाता है, जिंक लोहा भी फ्री स्टेट में पाया, हाँ जंग लगता है लेकिन फ्री स्टेट में पाया जाता है, लेकिन सोडियम आपको फ्री स्टेट में नहीं पाया जाता, इसको किसमें डाल के रखा जाता है? किरासन में डाल के रखा जाता है। काहे? काहे कि बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसलिए एयर का कॉन्टेक्ट तोड़ने के लिए क्या करते हैं हम लोग, जो मटिया तेल होता है किरासन ऑयल, उसमें डाल के हम लोग रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? Aluminium is the correct option. क्या कहता है कि अर्थ के पृथ्वी के सतह पर प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले, इसे पहले क्वेश्चन करवाएं कि पृथ्वी के सतह पर प्रचुर मात्रा में यानी पर्याप्त मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन होगा, तो वहां पर मैंने सिलिकॉन बताया था। यहां पर पूछ रहा है कि पृथ्वी के सतह पर पर्याप्त मात्रा में पाए जाने वाला धातु कौन होगा। यहां धातु है, वहां तत्व, दोनों में अंतर है, तो धातु में एल्युमिनियम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीसा और टीन, क्या कहता है कि सीसा और टीन के निष्कर्षण के लिए लीड और टीन, लीड और टीन एसएन और पीबी का कहानी है, ठीक है। निष्कर्षण के लिए और क्या कहता है, the method use for the extraction of lead and tin from their ore. तो किसकी प्रोसेस से, तो किस प्रोसेस से लीड और टीन को करेंगे, तो सेल्फ रिडक्शन और कार्बन रिडक्शन प्रोसेस से लीड और टीन को हम लोग क्या करते हैं, आसानी से बाहर निकाल लेते हैं, एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, ठीक है, प्राप्त कर लेते हैं। मैग्नीशियम के निष्कर्षण के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है? Which one of the following process is used for the extraction of magnesium. तो मैग्नीशियम के लिए एक्वा सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रयोग करेंगे। एक्वा सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइसिस की मदद से हम लोग मैग्नीशियम को बाहर कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है वो देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the chemical composition of slag. Slag क्या होता है, तो एसिडिक फ्लक्स, एसिडिक फ्लक्स, ठीक है, को मिला देते हैं किससे, बेसिक फ्लक्स से मिला देते हैं, ठीक है, बेसिक फ्लक्स से मिला देते हैं तो क्या बनता है, स्लैग बनता है। तो एसिडिक फ्लक्स किसको कहा जाता है, तो नॉन मेटल का ऑक्साइड, जैसे एस आई ओ टू आपका हो गया। बेसिक फ्लक्स किसको बोलेंगे, तो मेटल का ऑक्साइड, जैसे मान लो एफ ई ओ ले लिए, दोनों को मिला दीजिएगा तो क्या बन जाएगा, F E S I O three हो जाएगा, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एसिडिक फ्लक्स बेसिक फ्लक्स मिलता है तो स्लैग का फॉर्मेशन कर लेता है, ठीक है। तो ये आपका एसिडिक फ्लक्स हो गया, अम्लीय ये क्षारीय हो गया, ये आपका न्यूट्रल हो गया, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो F E F E S I O three is the correct option. Next question क्या कहता है, हॉल्ट हॉल्ट हेरोल्ड प्रक्रिया द्वारा, हॉल्ट हेरोल्ड प्रक्रिया द्वारा एल्युमिनियम का, एल्युमिनियम से इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक अपचयन किया जाता है। Electrolytic reduction of aluminium to aluminium by Hall Heroult process is carried out in presence of cryolite. किसके उपस्थिति में करवाएंगे, क्रायोलाइट के उपस्थिति में करवाएंगे। किसके उपस्थिति में करवाते हैं, क्रायोलाइट के उपस्थिति में करवाते हैं। क्रायोलाइट के उपस्थिति में क्यों करवाया जाता है, तो क्रायोलाइट इसमें दो तीन काम करता है। क्रायोलाइट का काम क्या होता है कि सबसे पहले तो ये प्रोसेस जो होता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन का, उस प्रोसेस के स्पीड को बढ़ा देता है। दूसरा काम क्या करता है कि इस प्रोसेस में हमको हीट देना पड़ता है, जो गर्म करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी देते हैं, तो वहां पर एक तो प्रोसेस के स्पीड को बढ़ा दिया, दूसरा क्या करेगा कि मेल्टिंग पॉइंट जो होता है एल्यूमिना का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, गलनांक बिंदु, उसको घटाने का काम करता है। इसीलिए हम लोग इसको क्रायोलाइट के उपस्थिति में करवाते हैं, ठीक है।
किस अयस्क में लोहा और तांबा दोनों पाया जाता है? तो बेटा इसमें भी आपको केमिकल फार्मूला जानना होगा। केमिकल फार्मूला जब तक आप नहीं जानिएगा तब तक आपसे नहीं बनेगा। जैसे क्यूप्राइट है, ठीक है, तो केमिकल फार्मूला जानिए और तब बनाइए। तो क्यूप्राइट का क्या होगा भाई? तो सी यू टू ओ हो जाएगा। चाल्कोसाइट का क्या होगा? सी यू टू एस हो जाएगा। कॉपर पाइराइट का क्या हो जाएगा? तो C U F E S two हो जाएगा। और मैलाकाइट का क्या हो जाएगा? तो C U C O three. Malachite का क्या हो जाएगा? मैलाकाइट का सूत्र फटाफट बताइए, C U C O three C U O H whole two, C U C O three C U O H whole two. चलिए मैंने लिख लिया। अब कहता है which ore contains both iron and copper. अब आयरन और कॉपर, तो इसमें कौन सा है? तो इसमें केवल कॉपर है, इसमें कॉपर है, इसमें कॉपर भी है और आयरन भी है, यानी कौन सा ऑप्शन होगा? चाल्को पाइराइट, इसको कॉपर पाइराइट भी बोलते हैं, ठीक है, ये करेक्ट ऑप्शन होगा। इसमें केवल कॉपर है, इसमें केवल क्या है? कॉपर है। तो कह रहा था कि किस अयस्क के पास दोनों के दोनों मेटल पाए जाते हैं, लोहा भी पाया जाता है और कॉपर भी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्या कहता है, जिंक मिश्रण से जिंक का निष्कर्षण किसके द्वारा उत्पादित होता है? Extraction of zinc from zinc blende से जिंक को प्राप्त करना है, तो किस विधि से करेंगे? तो पहले रोस्टिंग से गुजारेंगे, तो जिंक आपका जिंक ऑक्साइड में चेंज कर जाएगा और जिंक ऑक्साइड क्या हो जाएगा, फिर आपको किस में चेंज कर जाएगा, पहले रोस्टिंग से गुजारेंगे। तो रोस्टिंग विधि में हम लोग क्या करेंगे कि जिंक जो सल्फाइड अयस्क आपका दिया हुआ है उसको हम लोग गर्म करेंगे, उसको हम लोग क्या करेंगे, गर्म करेंगे। जैसे ही आप गर्म कीजिएगा तो गर्म करने के बाद आपका क्या हो जाएगा, वो आपको कहानी जानना चाहिए। वो कहानी जब जानिएगा, जैसे जिंक सल्फाइड है तो चलिए हम इसका केमिकल प्रोसेस दिखा देते हैं। जैसे जेड एन एस दिया हुआ है, हमने क्या किया, इसको ऑक्सीजन के उपस्थिति में क्या किया, गर्म करवाया, below their melting point, below their melting point, उसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे हमने गर्म किया तो हम बन क्या गया, तो जिंक ऑक्साइड बन गया और यहाँ से सल्फर डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल गया, ठीक है। अब इसको बैलेंस करना है, टू इधर लगा दो, टू इधर लगा दो, उसके बाद थ्री इधर लगा दो, टू इधर लगा दो, हो गया, बैलेंस भी हो गया। अब यहाँ से जिंक ऑक्साइड है, ये क्या करेगा, सेल्फ रिडक्शन कर लेगा। सेल्फ रिडक्शन करके यहाँ से जिंक निकल जाएगा दो गो, और यहाँ से ओ टू क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो आपको क्या मिल गया, जिंक मिल गया। तो पहले रोस्टिंग से गुजारे, यहाँ से जो ये प्रोसेस है ये आपका रोस्टिंग हो गया और उसके बाद ये क्या हो गया, सेल्फ रिडक्शन हो गया, ठीक है। तो ऐसे हम लोग किसको प्राप्त करते हैं, तो जिंक ब्लेंड से जिंक को प्राप्त किया जाता है। यही आपका जिंक ब्लेंड है और यहाँ जिंक हमने प्राप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि the principle of zone refining of metal. तो जोन रिफाइनिंग ऑफ मेटल जो होगा वो आपको क्या करता है कि सॉलिड स्टेट में, यानी मेटल जो सॉलिड स्टेट में और मेल्टिंग स्टेट में, यानी सेम मेटल को अगर हम पिघला दे, सेम मेटल को अगर हम पिघला दे तो उस समय उसकी सॉल्युबिलिटी क्या है, और सेम मेटल को अगर ठोस अवस्था में हम रहने दे उसके सॉल्युबिलिटी के डिफरेंस के आधार पर आपको जोन रिफाइनिंग प्रोसेस काम करता है, ठीक है। Solubility of the Impurities in molten state और सॉलिड स्टेट में जो इंप्योरिटीज पाया जाता है उसके सॉल्युबिलिटी के डिफरेंस के आधार पर आपको ये काम करता है। कौन काम करता है? जोन रिफाइनिंग प्रोसेस आपका काम करता है। और इस प्रोसेस के द्वारा हम लोग सिलिकॉन जर्मेनियम यानी सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया और एक और मेटल है जिसका गैलियम हो गया, ये तीन मेटल को हम लोग इस प्रोसेस से क्या करवाते हैं, तो रिफाइन करवाते हैं, शुद्ध करवाने का काम करते हैं, ठीक है। यानी सिलिकॉन, जर्मेनियम और गैलियम को इस प्रोसेस से शुद्ध करवाया जाता है। सिद्धांत क्या होता है, तो सिद्धांत यह होता है कि इन सारे मेटल जो ठोस अवस्था में होगा उस समय इसके इंप्योरिटीज का सॉल्युबिलिटी क्या होगा, और ये मेटल जब गलित अवस्था में होगा तो उस समय इसके अशुद्ध तत्व का सॉल्युबिलिटी क्या होगा, उसमें अंतर होना चाहिए, तभी इस सिद्धांत पर यह काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। चलिए, खनिज में सबसे कम पाए जाने वाले क्या कहता है, the salt which is least found in minerals में सबसे कम कौन पाया जाता है, तो सल्फेट। सबसे कम किसी भी मिनरल्स में जो सबसे कम सॉल्ट लवण पाया जाता है वो आपको सल्फेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, झाग प्लवन विधि में अयस्क कण तैरते हैं। अब कहता है फेन उत्प्लावन विधि में जो सल्फाइड ओर होता है वो तैरता है। हम पहले ही बताए हैं अभी फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस पे कि फेन उत्प्लावन विधि में सल्फाइड अयस्क हल्का होता है, उसके इंप्योरिटीज भारी होते हैं, तो सल्फाइड अयस्क ऊपर तैरने लगता है और नीचे वाला जो है इंप्योरिटीज वो बैठ जाता है। तो क्यों तैरता है? क्योंकि सल्फाइड अयस्क जो होता है वो पानी के कांटेक्ट में नहीं आता है, वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। किस नेचर का होता है? हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। हाइड्रोफोबिक नेचर, हाइड्रोफोबिक दो वर्ड से बना हुआ है, एक आपको हाइड्रो, ठीक है, और दूसरा आपको फोबिक, दूसरा आपको फोबिक। फोबिक का मतलब होता है टू हैट यानी घृणा करने वाला, और हाइड्रो का मतलब जल। तो जल से जो घृणा करे, जल से क्या करे, जो घृणा करे वो आपको हाइड्रोफोबिक होगा। तो इसमें होगा क्या, दे आर लाइट, वो हल्का होता है, बिल्कुल हल्का होता है, लेकिन their surface is not easily wetted by water, यानी सल्फाइड अयस्क का जो सतह होता है वह पानी से नहीं भीग पाता है। कोई भी चीज़ पानी से नहीं भीगेगा तो पानी पर तैरेगा, जो पानी से भीगेगा उसके अंदर पानी जाएगा तब वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, डूब जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन था। नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित में से कौन सा अयस्क झाग उत्प्लवन प्रक्रिया द्वारा सांद्रित किया जाता है? कौन सा अयस्क? तो पहले आपको क्या करना होगा, ये सारे के सारे का केमिकल फार्मूला लिखना होगा। क्या लिखना होगा? केमिकल फार्मूला। सबका केमिकल फार्मूला लिखिए फटाफट। आपका क्या दिया हुआ है? हेमेटाइट दिया हुआ है, मैग्नेटाइट दिया हुआ है, ठीक है। हेमेटाइट का क्या होगा? तो हेमेटाइट बहुत अच्छा आयरन का ओर है, तो ये हो जाएगा आपका F E two O three हो जाएगा। मैग्नेटाइट का लिखिए, ये हो जाएगा O four हो जाएगा। उसके बाद कॉपर पाइराइट का लिखिए तो कॉपर पाइराइट का C U F E S two हो जाएगा। और उसके बाद बॉक्साइट का लिखिए तो A L two O three two H two हो जाएगा, ठीक है, ये चारों हो गए। अब आपको इसमें बताना है, कहता है कि फेन उत्प्लावन विधि, फेन उत्प्लावन विधि से सल्फाइड अयस्क को कंसंट्रेट किया जाता है। अब इसमें पता करना होगा कि सल्फाइड अयस्क इसमें कौन है, तो यहाँ देखिएगा ये आपका ऑक्साइड का ओर है, ठीक है, ये आपका ऑक्साइड का ओर है, ठीक है, ये आपका सल्फाइड का ओर है। किसका ओर है? सल्फाइड का ओर है, जिसको फेन उत्प्लावन विधि से कर सकते हैं, और ये आपका ऑक्साइड का ओर है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? Copper pyrite is the correct option, क्योंकि सल्फाइड ओर ही फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस से कंसंट्रेट किया जाएगा, दूसरा को हम लोग फेन उत्प्लावन विधि से कंसंट्रेट नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कहता है aluminothermic process is used in the metallurgy of. Aluminothermic process से किसको प्राप्त करते हैं? तो एल्यूमिनोथर्मिक थर्मिक प्रोसेस से हम लोग क्या करेंगे? तो कॉपर को प्राप्त कर सकते हैं, आयरन को प्राप्त कर सकते हैं। कॉपर को प्राप्त कैसे करेंगे? क्रोमियम को, तो सी आर टू ओ थ्री को एल्युमिनियम के साथ रिएक्शन करवा दीजिए। चलिए इसका रिएक्शन दिखाते हैं। सी आर टू ओ थ्री को एल्युमिनियम के साथ रिएक्शन करवाएंगे, दो ठो एल्युमिनियम ले लेते हैं तो क्या बनेगा? क्रोमियम आपको बाहर निकल जाएगा और प्लस आपका ए एल टू ओ थ्री क्या हो जाएगा, यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो हमने क्या करवाया एल्यूमिनोथर्मिक प्रोसेस से, तो यहाँ पर क्या किए, हीट किए, कहाँ? तो above their melting point, above their melting point, उसके मेल्टिंग पॉइंट के ऊपर गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? क्रोमियम बन जाएगा। क्या बन जाएगा? क्रोमियम बन जाएगा। और क्रोमियम के साथ तो हमको प्राप्त क्या करना था? क्रोमियम। तो वही पूछ रहा है कि एल्यूमिनोथर्मिक प्रक्रिया का उपयोग धातु धातु कर्म में किया जाता है, तो किसके? तो क्रोमियम में। लोहा को भी निकाला जाता है इसे, लेकिन ऑप्शन इसमें नहीं था, हमने क्रोमियम टिक कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कहता है साइनाइड प्रक्रिया का उपयोग किसके निष्कर्षण के लिए किया जाता है? तो साइनाइड प्रोसेस से हम लोग सोना और चांदी को बाहर निकालते हैं, सोना और चांदी को बाहर निकालते हैं। इसको रिएक्शन बाय प्रेसिपिटेशन भी बोलते हैं, वेट प्रोसेस भी बोलते हैं, हाइड्रोमेटलर्जी भी बोलते हैं, साइनाइड प्रोसेस भी बोलते हैं। तो इससे सोना और चांदी को क्या किया जाता है? बाहर निकाला जाता है। तो इसमें है ऑप्शन चांदी दिया हुआ है, टिक कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है? तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे, चैप्टर वाइज सारे सॉल्यूशन आपको दिए जाएंगे। जो भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक शेयर कीजिए। आप लोग अगर करेंगे तो वही इच्छा शक्ति उसी मनोबल से, क्योंकि कॉन्सेप्ट बनाने में, काम करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। चलिए क्या कहता है कि which of the following is the basic flux. तो बेसिक फ्लक्स किसको कहा जाता है? तो जो मेटल का ऑक्साइड होगा वो बेसिक फ्लक्स होगा। तो यहाँ पर मेटल का ऑक्साइड आपको यह है तो ये भी बेसिक फ्लक्स हो गया।
ये आपका एसिडिक फ्लक्स है, ये आपका एसिडिक फ्लक्स है, ये भी बेसिक फ्लक्स है और ये भी बेसिक फ्लक्स है। तो which of the following is not, question गलत है, नॉट द बेसिक फ्लक्स. तो बेसिक फ्लक्स क्योंकि तीनों का तीनों बेसिक फ्लक्स है। जो मेटल के ऑक्साइड होता है तो मेटल ऑक्साइड को बेसिक फ्लक्स बोलते हैं, मेटल का ऑक्साइड आपको बेसिक फ्लक्स होगा, ठीक है। और जो नॉन मेटल का ऑक्साइड होगा, किसका, जो नॉन मेटल का ऑक्साइड होगा वो आपके एसिडिक फ्लक्स होंगे, वो क्या हो जाएगा, एसिडिक फ्लक्स हो जाएगा, ठीक है, वो आपको एसिडिक फ्लक्स हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसे पूर्ण सोना कहा जाता है, यानी फॉल्स फॉल्स गोल्ड किसको कहा जाएगा, तो एफ ई एस टू को फॉल्स गोल्ड कहा जाता है। Next, which ore contains silver, silver किसमें पाया जाएगा, तो बेटा ऐसे क्वेश्चंस जब आएंगे तो आपको बार बार कह रहे हैं कि इसका केमिकल फार्मूला जैसे गैलेना का होगा तो गैलेना का क्या होगा, पीबीएस हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही आपको डोलोमाइट का है तो सारा का आपको याद रहना चाहिए। सी ए सी ओ थ्री अभी हमने लिखा था तो इसका लिखिएगा तो सी ए सी ओ थ्री, उसके बाद एम जी सी ओ थ्री हो गया, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद लाइमोनाइट दिया हुआ है और उसके बाद क्या दिया हुआ है, लाइमोनाइट का क्या होगा, तो एफ ई ओ हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा और उसके बाद एन एच टू ओ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैग्नेटाइट दिया हुआ तो मैग्नेटाइट का भी सूत्र आपको जानना चाहिए, तो मैग्नेटाइट का क्या हो जाएगा, तो F E three O four हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एको को ओर में आपको दिखाई दे रहा है कि किसी भी ओर में आपको इसमें क्या है, तो लोहा, इसमें क्या है तो लोहा है, इसमें क्या है तो लोहा है, इसमें मैग्नीशियम है, इसमें कैल्शियम है, इसमें ये है, तो इसमें है नहीं है, तो नन ऑफ दिस, इसमें से कोई भी ऐसा ओर नहीं है जिसमें चांदी पाया गया, इसमें कोई भी ऐसा ओर नहीं है जिसमें चांदी पाया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको जरा ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से धातु का कौन सा जोड़ा वान आर्कल प्रोसेस विधि के द्वारा विधि के द्वारा निकाला जाता है। Which of the following pairs of metal is extracted by Van Arkel process. Van Arkel process method से किसको प्राप्त किया जाएगा, तो निकल और आयरन को प्राप्त किया जाएगा। किसको प्राप्त किया जाएगा, निकल और आयरन को प्राप्त किया जाएगा। यहाँ तो कोई दिक्कत मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होना चाहिए, निकल और आयरन, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत है मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होगा चाहिए। और भी है, निकल आयरन हो गया, और भी प्रोसेस होता है। अल्ट्रा प्योर, जितने भी अल्ट्रा प्योर मेटल होगा ना, अल्ट्रा प्योर मेटल जो होगा वो अल्ट्रा प्योर मेटल को इससे निकाला जाता है। वन, एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ बेटा, ये गलत ऑप्शन है, ये गलत ऑप्शन है, बिल्कुल गलत है। अल्ट्रा प्योर मेटल जो होगा, जो बहुत ज़्यादा शुद्ध धातु होता है उसको इससे निकाला जाता है। तो बहुत ज़्यादा शुद्ध धातु में जो धातु सब आपका आएगा वो टाइटेनियम आएगा, जर्मेनियम आएगा, हॉफियम आएगा, ठीक है, और एक और मेटल होता है सिलिकॉन आएगा, ठीक है। ये चार धातु आपको इससे प्राप्त किया जाता है। तो इसमें जर्मेनियम और टाइटेनियम कहाँ दिया हुआ है, ये ऑप्शन सही होगा, C is the correct option. Next question कहता है cassiterite is an ore of, तो कैसीटेराइट का सूत्र लिखिए। कैसीटेराइट का सूत्र क्या होगा, तो एस एन टू ओ, क्या हो जाएगा, एस एन ओ टू। कैसीटेराइट का क्या होगा, तो केमिकल फार्मूला आपको याद होना चाहिए, एस एन ओ टू यानी लीड का, तो S N is the correct option, S N is the correct option. Next question क्या कहता है, थर्माइट प्रक्रिया में अपचयन एजेंट है। In the thermite process reduction agent is, तो रिडक्शन का काम कौन करेगा थर्माइट में, aluminium thermite process, aluminium is the correct option, aluminium is the correct option. अब कहता है कि बेसिनाराइजेशन का उपयोग धातु विज्ञान में किया जाता है। Bessemerization is used in the metallurgy of, किसके Metallurgy में, तो कॉपर के Metallurgy में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, बेसीमेराइजेशन का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तो कोई दिक्कत है, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगा। तो हम लोग जो है सो टोटल का टोटल क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, आज हमारा इनऑर्गेनिक का एक टॉपिक था। अब हम अगले लेक्चर में आपको ऑर्गेनिक या कोई इसे और दूसरा कोई चैप्टर लेके आएंगे। पर डे आपका ये लेक्चर कंटिन्यू चलता रहेगा, आप लोग हंसते मुस्कुराते पढ़ते रहिए। तब तक के लिए best of luck, thank you, wait for the next lecture.